Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी लोगों का इंडिया के नंबर 1 स्टडी चैनल wifistudy पे, which is part of Unacademy. So दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा one word और ईडियम का सेशन बिना टाइम वेस्ट करे हुए, है ना। तो बढ़ते हैं आज के हमारे, अ, one word के सेशन की तरफ। बट एक उससे पहले आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे दूं कि अगर आप लोगों ने मुझे फॉलो नहीं किया है Unacademy लर्निंग ऐप पे तो जाकर के मुझे फॉलो करें, और फॉलो करने के बहुत फायदे आप लोगों को नजर आएंगे। अगर आप मुझे फॉलो करोगे तो आप लोगों को मेरी स्पेशल क्लासेस नजर आएगी, और ये स्पेशल क्लासेस जो है वो पूरी तरीके से फ्री है, ठीक है। ये जो स्पेशल क्लासेस हैं ये आपके पूरी तरीके से फ्री है, ठीक है। तो इन फ्री स्पेशल क्लासेस का अगर आप फायदा उठाना चाहते हैं तो जाइए और मुझे Unacademy लर्निंग ऐप पे फॉलो करिए दोस्तों, है ना। तो <clears throat> दोस्तों आज के हमारे पहले वर्ड की तरफ मूव करते हैं। आज का हमारा जो पहला वर्ड है वो है डिसर्न, और इस डिसर्न का मतलब होता है टू नो, रिकॉग्नाइज और understand something, specially something that is not obvious, है ना। तो किसी चीज को जानना, रिकॉग्नाइज करना और अंडरस्टैंड करना, और स्पेशली वो चीज जो कि ऑब्वियस नहीं है, आपके डिसर्न कहलाती है, ठीक है। देखो दूसरा आप आज का हमारा वर्ड है वो है मेंटल। पहले का मतलब क्या हुआ डिसर्न का मतलब? कोई चीज, अ, जिसको टू नो, रिकॉग्नाइज और अंडरस्टैंड, कोई चीज जिसको आपको जानना है, समझना है, अंडरस्टैंड करना है, अ, जो कि ऑब्वियस नहीं है, उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम डिसर्न वर्ड का प्रयोग करते हैं ना। नेक्स्ट वर्ड आप लोगों के सामने है मेंटल, और इस मेंटल का मतलब होता है to cover the surface of something, है ना। किसी चीज का सरफेस, किसी कोई चीज है, है ना, कोई सरफेस है, आ, मतलब किसी चीज के सरफेस को कवर करना आपके मेंटल करना कहलाता है ना, मेंटल कहलाता है ना। मेंट, देखो तुमने अगर ये सेंटेंस सुना हो कि, अ, spring has spread her mantle of green over the earth की, है ना, वसंत ऋतु ने अपनी हरियाली की चादर जो है वो आपके, अ, बिछा दी है धरती के ऊपर, है ना। तो मेंटल आपके कवर करना होता है किसी सरफेस को, राइट। अ, चादर बोल सकते हैं या, अ, किसी को ढकना, अ, हिंदी में कॉन्टेक्स्ट हो सकता है। जब हम किसी चीज को ढकें या कवर करें तो उसको रिप्रेजेंट करने के लिए मेंटल वर्ड का प्रयोग कर सकते हैं ना, ठीक है। तीसरा हमारा जो आज का वर्ड है, और ये बड़ा ही प्यारा वर्ड है, बहुत ही अच्छा वर्ड है ना, इसका प्रोनाउंसिएशन का थोड़ा सा ध्यान देना, यह है कूट्सपा, है ना। कूट, कू, ख, ख, ख वाला साउंड आता है ना, आप सी का साउंड मत बोलना ना, कूट्सपा, है ना। और कूट्सपा का मतलब होता है ऐसा बिहेवियर जो कि, अ, जो कि मतलब जो ऑडेसिटी है, मतलब है ना, दुस्साहस बोल सकते हैं ना। मतलब ऐसा बिहेवियर, किसी एक पर्सन का ऐसा बिहेवियर, ऐसा एटीट्यूड जो कि शॉकिंग है, लेकिन आप, अ, ऐसा बिहेवियर नहीं करना चाहिए, शॉकिंग है, लेकिन आपको, आप ऐसा बिहेवियर देखने के बाद में आपको ये भी एडमायर करना पड़ता है कि बंदे में गट्स तो है यार, बड़ा ओडे-, बड़ा ओडेशियस बंदा है, कितना, अ, कि ऐसा काम उसने कर दिया। जैसे कि ये देखो, शेर को गिफ्ट देने पहुंच गया ना, तो इस, और ऊपर से स्माइल और कर रहा है ना, तो ये जो बिहेवियर है ये क्या है, ये कूट्सपा कहलाएगा, राइट। तो आपको इस व्यक्ति को देख करके शौक तो लगेगा, but at the same time आप ये भी सोचोगे कि चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अम, अ, अ, इतनी बड़ा काम इसने कर दिया है, तो इसके लिए इसकी जो, इसकी जो ऑडेसिटी है, जो इसका ऑडेशियस, अ, होना जो है, उसकी आप, आप तारीफ भी करोगे। कहने का मतलब ये है कि आप, आप इसकी, आप इसको एडमायर भी कर रहे हो, but at the same time इसके एटीट्यूड से और बिहेवियर से आपको शौक भी लगा है ना। तो that is what you call chutzpah, है ना, ठीक है। तीस, आज का हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वो है मेलेफिसेंस, और इस मेलेफिसेंस का मतलब होता है illegal action, specially those of a government official और लार्ज बिजनेस कंपनी। जो लार्ज बिजनेस कंपनी होती है, अ, उनके जो इलीगल एक्शंस होते हैं, कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल का जो इलीगल एक्शन होता है वो आपके मेलाफिसेंस कहलाता है ना। तो ये अपराध है और अपराध को ही रिप्रेजेंट करने वाला ये वर्ड है दोस्तों, मेलाफिसेंस, है ना। नेक्स्ट वर्ड आप लोगों के सामने है मेलाप्रोपिज्म, और ये होता है, अ, गलत शब्दों का इस्तेमाल करना, the wrong use of one word instead of another word because they sound similar to each other with results that are unintentionally funny. देखो मेरे बात, बात ध्यान से सुनना, मेलाप्रोपिज्म जो है वो सही शब्दों का प्रयोग नहीं करना होता है, मतलब आपको करना किसी और वर्ड को है लेकिन आपने दूसरा वर्ड यूज कर दिया वहां पे, और उसकी वजह से अर्थ का अनर्थ हो गया ना, ठीक है। He will dissolve my mystery, है ना। तो यहाँ पे देखो पिक से आप, पिक्चर से आप लोगों को समझ में आएगा, he will dissolve my mystery, तो मिस्ट्री को डिसॉल्व नहीं किया जाता, उसको रिजॉल्व किया जाता है ना। तो इसने क्या करा, रिजॉल्व की जगह डिसॉल्व बोल दिया क्योंकि वो काफी सिमिलर लग रहे हैं। तो ये आपके क्या कहलाता है, मेलाप्रोपिज्म कहलाता है, ठीक है। तो ये पांचवा वर्ड था हमारे, ये आज के हमारे पांच one word है। अब फटाफट से मैच करेंगे, अ, इनको एक एक करके, malapropism, maleficence, chutzpah, mantle and discern, right. तो भैया मैच करेंगे ना, सेंटेंस हमारे पास में आज चार ही हैं, चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना, अ, मैच करते हैं ना। तो the mayor was accused of dash after the audit was completed and, and irregularities were discovered, है ना। The mayor was accused of what, किस चीज का, अ, देखो उसने कुछ ना कुछ करप्ट काम किया है, इलीगल एक्शन किया है ना, तो यहाँ पे पहले के अंदर मेलाफिसेंस आ जाएगा। दूसरा है, दूसरा है heavy mist dash the forested slopes behind the village, ठीक है, कि जो, अ, स्लोप्स थे उनको, अ, जो हैवी मिस्ट ने क्या कर दिया आपके, उसने कवर कर दिया, ढक दिया होगा, यही कॉन्टेक्स्ट है, तो दूसरे के अंदर आपके मेंटल आ जाएगा ना, ठीक है। Heavy mist mantle the, uh, forested slopes behind the village, है ना, कि विलेज के जो फॉरेस्टेड स्लोप्स हैं विलेज के पीछे, उनको हैवी मिस्ट ने क्या कर दिया, मेंटल कर दिया, उसने पूरी तरीके से ढक दिया, कवर कर दिया ना। The man could not dash between right and wrong, कि जो मैन है वो राइट और रॉन्ग के बीच में डिसर्न नहीं कर पाया, अंतर नहीं जान पाया, उसको डिस्कवर नहीं कर पाया। It took a lot of dash to talk to your boss like that, कि अपने बॉस से इस तरीके से बात करने के लिए बहुत ओडेशियस होना पड़ता है, बहुत ही ब्रेव होना पड़ता है ना। तो इसमें आपके चौथे में क्या जाएगा, कूट्स पा जाएगा। पांचों का सेंटेंस यहाँ पे गलती से मिस हो गया, लेकिन कोई बात नहीं है ना। मेलाप्रोपिज्म हमें पता है, शब्दों का गलत प्रयोग करना, जहां पे जो वर्ड का प्रयोग करना उसका प्रयोग ना करके किसी दूसरे वर्ड का प्रयोग कर देना, मेलाप्रोपिज्म कहलाता है ना। idioms की तरफ बढ़ते हैं तो आज की हमारी पहली ईडियम है रोड हॉग, और इस रोड हॉग का मतलब होता है रैश ड्राइवर, है ना। तो ऐसा ड्राइवर जो कि रैश हो, अच्छे से ड्राइविंग नहीं करता हो, उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम रोड हॉग का प्रयोग करते हैं ना। एग्जाम्पल सेंटेंस देखो, the taxi driver is such a road hog, कि जो टैक्सी ड्राइवर है ना वो एक रोड हो गया, मतलब वो बहुत ही गलत तरीके से गाड़ी चलाता है, बड़ा ही रैश ड्राइवर है। नेक्स्ट आप लोगों के सामने दोस्तों मंकी बिजनेस, ठीक है। और इस मंकी बिजनेस का क्या मतलब होता है? मंकी बिजनेस का मतलब होता है डिसाइटफुल और डिसऑनेस्ट बिहेवियर, है ना। ऐसा बिहेवियर जो कि डिसऑनेस्ट है, ईमानदार नहीं है, डिसाइटफुल है, उसको रिप्रेजेंट करने के लिए मंकी बिजनेस का प्रयोग करते हैं। देख अगला यहाँ पे एग्जांपल सेंटेंस देखो, there is too much monkey business going on in the governor's office, कि जो गवर्नर ऑफिस है उसके अंदर बहुत मंकी बिजनेस चल रहा है, मतलब बहुत ही डिसऑनेस्ट तरीके से काम चल रहा है और बहुत गलत तरीके से बिजनेस हो रहा है सब आपके, है ना, चीजें हो रही है वहाँ पे, है ना। गवर्नर के ऑफिस में जो चीजें हो रही है वो डिसऑनेस्ट तरीके से हो रही है, पूरा करप्ट है, सब कुछ धोखेबाजी चल रही है, सब कुछ गड़बड़ झाला चल रहा है। तीसरा आपके सामने है एट अ लॉस, जिसका मतलब होता है टू बी पजल्ड और अनसर्टेन, है ना। तो जब आप पजल्ड और अनसर्टेन हो चीजों को लेकर के, तो एट अ लॉस ईडियम का प्रयोग करते हैं ना। ये आप श्योर नहीं हो चीजों को लेकर के, है ना, कंफ्यूज हो ना। She became popular and was at a loss to know why. वो पॉपुलर हो गई, she became popular, ना, she became popular and was at a loss to know why, and was at a loss, और उस इस बात पे उसको वो बड़ा लॉस फील कर रही थी, वाई, है ना, कि वो कैसे पॉपुलर हो गई, इस बात से वो पजल थी, अनसर्टेन थी, ठीक है। चलो, कैश काउ का मतलब हो गया ऐसा business that provides a steady income, है ना, ऐसा बिजनेस जिससे लगातार पैसा आता रहता है, उसको रिप्रेजेंट करने के लिए कैश काउ का प्रयोग करते हैं ना। A player like Rooney, a player like Rooney is a potential cash cow to dozens, कि रूनी के जैसा जो प्लेयर है वो बेसिकली आपके पोटेंशियल कैश काउ है, मतलब वो लगातार जो है आपको इनकम देगा और उसकी वजह से कैश का फ्लो चलता रहेगा। जूरी इज स्टिल आउट जो है ये भी काफी अच्छी ईडियम है और इसका मतलब होता है decision has not been taken yet, अभी तक डिसीजन नहीं लिया गया, ये आपके इस ईडियम का मीनिंग होता है। The jury is still out on the question of building a new parking lot, है ना। जूरी इज स्टिल आउट का मतलब है कि जूरी अभी भी डिसीजन ले रही है, फाइनल डिसीजन नहीं लिया, लिया गया है, पार्किंग लॉट बनाने के क्वेश्चन के ऊपर उनका अभी भी डिस्कशन चल रहा है ना। तो जब जूरी जो है वो जूरी इज स्टिल आउट का मतलब होता है jury is yet to take the decision, उनको अभी टाइम लगेगा डिसीजन लेने में, अभी तक डिसीजन या वर्डिक्ट नहीं आया है ना। तो पांचों ही काफी अच्छी ईडियम है। Jury is still out, decision has not been made, cash cow ऐसा बिजनेस जो लगातार पैसा देता है आपको। एट अ लॉस का मतलब होता है टू बी कंफ्यूज्ड और पजल्ड। मंकी बिजनेस डिसऑनेस्ट बिहेवियर होता है, और रोड, रोड होगा आपके रैश ड्राइवर होता है ना। तो फटाफट से मैच कर लेंगे। रोड होगा आपके रैश ड्राइवर हो गया, मंकी बिजनेस आपके, अ, जो है वो, अ, डिसाइटफुल और डिसऑनेस्ट बिहेवियर हो गया। At a loss, at a loss का मतलब होता है टू बी पजल्ड और अनसर्टेन। कैश काउ ऐसा बिजनेस जो लगातार पैसा देता है, और jury is still out, decision has not been made. ठीक है, तो ये पाँच idioms थे दोस्तों। अगर आप लोग, अ, इंटरेस्टेड है मेरे रेफरल कोड का प्रयोग करके Unacademy प्लस सब्सक्रिप्शन लेने में, तो आप ले सकते हैं। आपको करना क्या है, आप लोगों को, अ, Unacademy लर्निंग ऐप को डाउनलोड करना, अपनी कैटेगरी को चूज करना है ना। अपनी कैटेगरी को चूज करने के बाद में गेट सब्सक्रिप्शन पे जाना और बारह महीने का प्लान चूज करना। ये बहुत ही बेहतरीन प्लान है। बारह महीने का प्लान चूज करने के बाद में छः हज़ार रुपये का प्लान है। आपको रेफरल कोड लगाना हर्ष इलेवन, अप्लाई पे क्लिक करना है। जैसे आप अप्लाई पे आप क्लिक करोगे आपको इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। उसके बाद में आप credit, debit card, net banking और यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में। Till then take care, all the very best, bye bye.